नमस्कार, मैं हूं नेहा शर्मा। स्वागत है आपका kundli tv के मंथली rashifal में, जिसमें हम आज आपको बताएंगे कि क्या रहेगा जुलाई महीने में आपकी राशि का हाल। तो इन सब की जानकारी देने के लिए हमारे साथ जुड़े हुए हैं एस्ट्रोलॉजर नरेश कुमार जी। स्वागत है सर आपका।
नमस्कार दर्शकों के लिए सबसे पहले एक ज़रूरी सूचना, आ, आप लोगों के पास घर में बनाया हुआ टीवा, जन्म पत्री या आपकी जन्म कुंडली होती होगी। कईयों के पास होती है, कईयों के पास नहीं होती है। कुछ लोगों की बहुत पुरानी हो जाती है जो रीडेबल नहीं होती, जो पढ़ी नहीं जाती है। आ, kundli tv एक प्रयास कर रहा है आपको आपकी जन्म पत्री फ्री अवेलेबल कराने का। आपको आपकी जन्म पत्री फ्री में मिलेगी और उसकी जो कॉस्टिंग है जो हम आपको प्रोवाइड करवाने जा रहे हैं वो ग्यारह सौ रुपये बनती है। ये सॉफ्टवेयर से बनाई गई जन्म कुंडली है जिसमें आपका 72 इयर्स तक का वर्षफल भी होगा। इसमें आपकी जन्मपत्री के साथ साथ दशा, महादशा, अंतर्दशा और आपकी कुंडली में जितने भी चार्ट्स होते हैं, जैसे फैमिली के लिए अलग चार्ट होता है, आपकी वेल्थ के लिए अलग चार्ट होता है, हेल्थ के लिए अलग चार्ट होता है, शादी के लिए अलग चार्ट होता है, करियर के लिए अलग चार्ट होता है, ये सारे चार्ट्स जो हैं वो उस कुंडली में मिलते हैं। इसके साथ ही आपको एक ब्रीफ डिटेलिंग मिलती है जिसमें आपको बताया जाता है कि शनि की महादशा या ढैया आपके ऊपर कब तक चलेगी, कब कब कौन से पीरियड में चलेगी, वो आप इजीली खुद ही पढ़ सकते हैं। तो ये हम कुंडली प्रोवाइड करवा रहे हैं। इसके लिए आपको सिर्फ और सिर्फ एक इन्फॉर्मेशन भेजनी है हमें। नीचे मोबाइल का नंबर दिया हुआ है इसी प्रोग्राम में। आप हमें अपने जन्म का समय, जन्म का, जन्म की तारीख और जन्म का स्थान, स्थान में आपने राज्य और शहर दोनों जरूर लिखने हैं, क्योंकि जब हम सॉफ्टवेयर में कानपुर भरते हैं तो पंद्रह तरह के कानपुर निकल आते हैं। यदि आपका कानपुर यूपी वाला है तो आप उसमें यूपी जरूर मेंशन करिए और साथ में जब आप समय लिखते हैं तो उसमें एएम या पीएम ज़रूर लिखिए, क्योंकि कई बार ऐसा होता है कि आप समय लिख देते हैं दो बजे, अब पता नहीं लगता कि दो रात के हैं या दिन के हैं। तो यदि ये डिटेल आप हमें साथ में प्रोवाइड करवा देंगे तो हम आपको जिस नंबर से आप व्हाट्सएप करेंगे उसी नंबर पर आपको पीडीएफ मिल जाएगी और उस पीडीएफ को आप प्रिंट आउट निकाल कर अपने पास रेफरेंस के लिए हमेशा के लिए रख सकते हैं।
बात करते हैं Meen राशि की।
देखिए नेहा, देखिए जब Meen राशि की बात करेंगे तो गुरु लगन में है। गुरु जब लगन में है तो सौ दोष खत्म हो जाते हैं, पहली बात तो ये है क्योंकि गुरु की दृष्टि इतनी पॉजिटिव है, गुरु त्रिकोण को एक्टिवेट कर देते हैं।
जी,
जब त्रिकोण एक्टिवेट हो जाता है एक तरीके से, भाग्य स्थान पर गुरु की दृष्टि, पंचम पर गुरु की दृष्टि, लगन में गुरु, तो गुरु गति देने वाला ग्रह होता है, गुरु आपको पॉजिटिव कर देते हैं। तो एक चीज़ यह है, लेकिन जैसे ग्रह स्थिति जुलाई महीने में पहली जुलाई की ये कुंडली है बन रही है, उस लिहाज से यदि हम देखते हैं तो बुध यहाँ पर तीसरे भाव में है। तीसरे भाव में बुध का गोचर अच्छा नहीं होता, लेकिन आगे चले जाएंगे, चौथे भाव में आ जाएंगे, अपनी राशि में आ जाएंगे तीन जुलाई को। इसके बाद सोलह जुलाई को फिर गोचर करेंगे, सूर्य के साथ ही गोचर कर जाएंगे और पंचम में आ जाएंगे। पंचम में फिर गोचर अच्छा होगा, लेकिन एक चीज़ यह है कि गुरु बुध जो है वो अस्त रहेंगे पाँच जुलाई से उनतीस जुलाई तक। तो ये स्थिति एक तरीके से एवरेज है, इसको अच्छा बुरा दोनों नहीं कह सकते, क्योंकि रहेंगे सूर्य के साथ।
जी।
कुछ लोग कहेंगे कि ये बुध आदित्य राजयोग की फॉर्मेशन हो रही है। हाँ हो रही है, केंद्र में है, अपनी राशि में है, लेकिन 16 तारीख के बाद जैसे ही वो आगे करेंगे वो फॉर्मेशन टूट जाएगी एक तरीके से, जब चंद्रमा की राशि में चले जाएंगे सूर्य और बुध दोनों। और आगे यदि हम जाते हैं तो शुक्र जो है वो ट्रांजिट करेंगे। शुक्र भी तीसरे भाव से अच्छ-, अच्छा नहीं है गोचर, क्योंकि तीसरे भाव से पाप ग्रहों का गोचर अच्छा होता है, शुभ ग्रहों का गोचर अच्छा नहीं होता। तो यहाँ पर शुक्र तेरह को गोचर करेंगे, उससे पहले शनि यहाँ पर ग्यारहवें भाव में आ जाएंगे, ये वक्री अवस्था में है और यहाँ पर आ जाएंगे तेरह बारह जुलाई को। तो यहाँ से आकर पंचम को देखेंगे, गुरु यहाँ पर लगन में है, लगन में ही वक्री हो जाएंगे अट्ठाईस जुलाई को। तो इस तरह का जो ग्रह गोचर रहेगा उसका प्रभाव आपको पूरा महीने Meen राशि के ऊपर देखने को मिलेगा।
जी सर, अब बात करें जो Meen राशि के जातक हैं या जो लोग जॉब में हैं, बिजनेस में हैं, उनके लिए समय कैसा रहेगा?
देखिए नेहा, यहाँ पर गुरु जो है कर्मस्थान के मालिक हैं, आय स्थान के कारक गुरु होते हैं, वो लगन में है, भाग्य स्थान को देख रहे हैं, तो उस लिहाज से तो चीज़ें काफ़ी ठीक नज़र आती हैं। लेकिन यहाँ पर हम शनि को फैक्टर आउट नहीं कर सकते। शनि जैसे ही यहाँ पर आएंगे ये भाव मजबूत हो जाएगा, ये भाव मजबूत हो जाएगा, तो आय का स्थान मजबूत हो गया। हालांकि जिद्दी हो जाएंगे ये लोग, थोड़ा सा जिद्दी हो जाएंगे, लेकिन वो जो स्थिति बनी हुई है दूसरे भाव में, मंगल राहु की युति बैंक बैलेंस वाले भाव में, ये एक तरीके से अच्छी नहीं है। ये दस अगस्त तक रहेगी। वैसे भी दूसरे भाव में जब पाप ग्रह आ जाते हैं तो आपका मनी जो है वो इरोड होना शुरू हो जाता है। शनि खर्चे वाले भाव में है, इसको देख रहे हैं धन भाव को, मंगल राहु ऑलरेडी वहाँ पर है, केतु की दृष्टि है वहाँ पर, तो वो स्थिति एक तरीके से अच्छी नहीं है पैसे के की बचत के लिहाज से। इसका मतलब यह है कि खर्चे ज़्यादा बढ़ेंगे आपके, आपका पैसा जो है वो कम होता जाएगा जुलाई के महीने में, खासतौर पर दस अगस्त तक। तो ये थोड़ा सा आपको नियंत्रण करके चलना है, खर्चों के ऊपर कोशिश करिएगा कि नियंत्रण रहे, अदरवाइज पैसे का फ्लो बना रहेगा, गुरु की कृपा आपके ऊपर बनी रहेगी।
जी, अब बात करते हैं फैमिली, लव और रिलेशनशिप की।
देखिए नेहा, यहाँ पर सप्तम भाव से जहाँ से हम शादी देखते हैं या पार्टनर देखा जाता है तो वहाँ पर गुरु की दृष्टि है। जब गुरु की दृष्टि वहाँ पर है तो सारी दृष्टियाँ कोई मायने नहीं रखती, कोई बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल नहीं है। हालांकि इस भाव के स्वामी जाकर अस्त हो जाएंगे, उसका मतलब यह है कि जब आपका सप्तम अस्त हो गया है तो ऐसा हो सकता है कि आपके पार्टनर को हेल्थ से रिलेटेड कोई ना कोई इशू आ जाए, तो उस चीज़ को थोड़ा सा ध्यान में रखना पड़ेगा। अदरवाइज़ जिन लोगों की शादी होनी है, जिन लोगों की हो चुकी है, फैमिली लाइफ में कोई बहुत ज़्यादा डिस्टर्बेंस नहीं है। हाँ, एक चीज़ ज़रूर है कि कभी कोई ऐसी स्थिति आती है 10 अगस्त तक कन्फ्लिक्ट होने की, तो थोड़ा सा अपनी वाणी के ऊपर नियंत्रण रखिएगा। उसका कारण यह है कि जो भाव बैंक बैलेंस वाला भाव है वहाँ पर मंगल और राहु हैं, वो भाव आपकी वाणी का भी भाव होता है और वो भाव शनि से भी पीड़ित है। तो जब तीन तीन ग्रह, चार चार ग्रह वाणी वाले भाव को देख रहे हैं तो आपका रिएक्शन अवर हो सकता है किसी भी मामले में, प्रोफेशनल मामले में भी हो सकता है, पर्सनल मामले में भी हो सकता है, रिलेशनशिप को लेकर भी हो सकता है। वो भाव कुटुंब का भी भाव होता है, इसीलिए वहाँ पर थोड़ा सा आपको अपने आप को कंट्रोल रख के संयम के साथ, स्थिति के साथ कोई ऐसी सिचुएशन आती है तो उसको टैकल करिएगा, अदरवाइज कोई बहुत ज़्यादा दिक्कत नहीं है रिलेशनशिप को लेकर।
जी सर, अब आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं स्टूडेंट्स की और रिसर्चर्स की।
देखिए नेहा, गुरु की दृष्टि पंचम के ऊपर है, पंचम स्टेट ऑफ माइंड है, पंचम हायर स्टडी है। बुध आगे जाकर पंचम में खुद आ जाएंगे और बुध और गुरु का नव पंचम बन जाएगा, तो वो स्थिति हर लिहाज से अच्छी है, चाहे हम स्टडी के लिहाज से देख लें, चाहे हम रिसर्च के लिहाज से देख लें, क्योंकि रिसर्च वाले भाव का मालिक भी यहाँ पर शुक्र है, तो शुक्र भी आगे अच्छे प्रभाव में आ जाएंगे, केंद्र में आ जाएंगे, तो एक स्थिति अच्छी है। लेकिन हाँ, ऐसा हो सकता है कि जो जो लोग रिसर्च कर रहे हैं उनको थोड़ा सा स्ट्रगल ज़रूर करना पड़े, क्योंकि तीन तीन पाप ग्रह जो है वो एक तरीके से उसको डिस्टर्ब कर रहे हैं इस भाव को, और जब शनि यहाँ पर आ जाएंगे तो शनि की दृष्टि भी यहाँ पर आएगी दसवीं, तो ये वाला भाव थोड़ा सा डिस्टर्ब ज़रूर नज़र आ रहा है, अदरवाइज स्टडी को लेकर कोई बहुत ज़्यादा दिक्कत नहीं है।
जी, अब लोग जो ट्रैवल कर रहे हैं या फिर जो लोग हेल्थ से जूझ रहे हैं उनके लिए समय कैसा रहेगा?
देखिए नेहा, गुरु लगन में है तो आपकी नॉर्मली हेल्थ ठीक रहती है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। हाँ, जिन लोगों को माउथ से संबंधित इश्यूज हैं, कईयों कुछ लोगों को नेहा टीथ में प्रॉब्लम होती है, कुछ लोगों को माउथ का अल्सर हो जाता है, कई कोई कुछ लोगों को माउथ में कोई प्रॉब्लम हो जाती है, कईयों को टंग से प्रॉब्लम होती है, तो वो चीज़ थोड़ा सा यदि ऐसी कोई चीज़ डेवलप होती है तो उसको थोड़ा सा सीरियसली लेने की ज़रूरत है, क्योंकि सेकंड हाउस अच्छे प्रभाव में नहीं है। एक एक चीज़। दूसरा, सूर्य आपकी कुंडली में छठे भाव के मालिक है और केंद्र में है, फिलहाल यहीं यहीं पर रहेंगे, लेकिन 16 जुलाई के बाद पंचम में आ जाएंगे। पंचम भाव सूर्य का अपना भाव होता है कालपुरुष की कुंडली के लिहाज से, उस लिहाज से भी चीज़ें ठीक है। गुरु लगन में है, सूर्य भी गुरु के प्रभाव में रहेंगे जो सेहत के कारक हैं, उस लिहाज से चीज़ें ठीक हैं। लेकिन यदि आपका काम गाड़ी से संबंधित है, ड्राइविंग से संबंधित है, कोई ऐसी स्थिति है जहां पर आपको चोट लगने का भय रहता है, तो वहां पर आपको काम संभल के करना पड़ेगा, क्योंकि जब अष्टम एक्टिवेट होता है तो आपका सडन एक्सीडेंट, सडन लॉस हो जाता है, तो वो थोड़ा सा बैक ऑफ द माइंड आपको ध्यान में रखना पड़ेगा, अदरवाइज बाकी चीज़ें ठीक नज़र आ रही हैं कुंडली में।
जी सर, जी,
जहाँ तक नेहा ट्रैवल की बात है तो जो लोग विदेश में ट्रैवल करना चाहते हैं वो 12 जुलाई के बाद करें, वहाँ पर स्थिति अच्छी है। डोमेस्टिक ट्रैवल कभी भी किया जा सकता है, डोमेस्टिक ट्रैवल को लेकर तेरह जुलाई से पहले पहले का समय बहुत अच्छा है।
जी सर, अगर बात करें अब उपायों की तो मीन राशि के जो जातक हैं क्या उपाय कर सकते हैं?
देखिए नेहा, मीन राशि के मालिक गुरु होते हैं, इनको सिर्फ और सिर्फ ज्ञान की ज्ञान को स्प्रेड करना चाहिए। वो किसी भी जो शेप में कर सकते हैं। चाहे आप अपने गुरु के पास जाकर उसको, उनको रिस्पेक्ट पे करिए, अदरवाइज़ आप मिलते रहिए या कहीं पर भी मिलते हैं उनको रिस्पेक्ट पे करिए, या आपके पास जो भी ज्ञान है उसको पॉजिटिव वे में स्प्रेड करने की कोशिश करिए। किसी बच्चे की हेल्प कर सकते हैं स्टडी में, स्टेशनरी दे सकते हैं, बुक्स दे सकते हैं, या फिर आप गुरुवार के दिन कोई चीज़ डोनेट कर सकते हैं। किसी भी पीली चीज़ का डोनेशन आपको अच्छा है, आप स्टेशनरी भी डोनेट कर सकते हैं। आप गुरु से संबंधित कोई भी चीज़ डोनेट करिए, पीला कपड़ा आप डोनेट कर सकते हैं, वो आपके लिए बहुत अच्छा है।
तो ये था मीन राशि का हाल। तो मैं बता दूं कि जो भी अपनी पहली राशि देखना भूल गए हैं वो हमारे पेज kundli tv पर जाकर अपनी राशि देख सकते हैं। तो इसी के साथ धन्यवाद, नमस्कार।
नमस्कार।